हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 18 Apr से लेकर 24 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और अगर आप personal tarot astro session book कराना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि देखिए नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए, लेकिन व्हाट्सएप पे आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। और मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएंगी, इस वीडियो के एंड में भी मिल जाएंगी। इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए Aquarius, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं King of Wands and Suffering in Silence. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर मन ही मन एक फ़िक्र, मन ही मन एक चिंता रहती हुई दिख रही है। और देखिए जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जेन्युइनली कुछ मसले हैं, कुछ इश्यूज़ हैं जिनको लेकर आप परेशान हो रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि छोटी मोटी चीज़ों को भी आप ओवर थिंक कर रहे हैं। एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड है, एक नेगेटिव बिलीफ सिस्टम है, जिसकी वजह से अगेन मैं कहूँगी कि मन ही मन एक फ़िक्र, एक चिंता आप महसूस कर रहे हैं और कहीं किसी से आप खुल के अपनी परेशानी डिस्कस भी नहीं कर रहे हैं या फिर किसी को आप जाहिर भी नहीं होने दे रहे हैं। एंड सरफेस लेवल के लिए किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि बहुत ही बोल्डली, बहुत ही करेजियसली हर चीज़ को आप फेस कर रहे हैं, आप किसी भी चीज़ से नहीं घबरा रहे हैं, जो कि देखिए बहुत अच्छी बात भी है। लेकिन इन द प्रोसेस अगर आपको लगे कि आप डिनायल मोड में हैं या फिर से एक नेगेटिव थॉट प्रोसेस, एक नेगेटिव बिलीफ सिस्टम है, तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। क्योंकि देखिए कितनी भी एफिशिएंटली आप एक्सटर्नली चीज़ों को डील करें, जब इंटरनली एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड नहीं होता है तो कम्प्लीटली हम इन्हीं चीज़ों से बाहर नहीं निकल पाते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि इसी चीज़ को चेक करके आप इस वीक साथ के साथ करेक्शन ज़रूर करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं द स्टार एंड ट्रूथ, और ये कार्ड्स कहते हैं कि पीछे you know किसी भी चीज़ को लेकर अगेन स्पेसिफिकली अपने पर्सनल फ्रंट में आप बहुत कंफ्यूज हो रहे थे, जहाँ पे आपको समझ नहीं आ रहा था कि कैसे आप चीज़ों को डील करें। एट टाइम्स होता है ना, हम बिल्कुल ब्लैंक हो जाते हैं, डायरेक्शनलेस हो जाते हैं, तो ऐसी ही एनर्जीज फिर से मैं कहूँगी पीछे थी। तो इस वीक उन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है, एक उम्मीद जागती हुई दिख रही है, आप होपफुल होते हुए दिख रहे हैं और कहीं काफ़ी एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड भी आपका रह रहा है। और देखिए शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी ट्रुथ का कार्ड कहता है कि रियलिटी से या तो आप वाकिफ़ हो रहे हैं या फिर रियलिटी से आप अपने आप को वाकिफ़ करना चाह रहे हैं। कितनी बारी होता है कि कुछ चीज़ों को हम एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं। अगेन देखिए हम डिनायल मोड में रहते हैं क्योंकि हमें पता होता है इनको हमने अपफ्रंट होके डील किया तो फिर हम हर्ट होंगे। और देखिए कहीं इस वीक मुझे दिख रहा है कि इन्हीं चीज़ों को आप ओवरकम कर रहे हैं। जो भी चीज़ें जैसी भी हैं आप उनको वैसे ही एक्सेप्ट कर रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई सच से भी इस वीक अगेन आप वाकिफ़ हो रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी फिर से मैं कहूँगी एक उम्मीद जागती हुई दिख रही है, एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रहता हुआ दिख रहा है। तो देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए काफ़ी ब्यूटीफुल एनर्जीज इस वीक आप लोगों के लिए रह रही हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए सक्सेस एंड ग्रोथ का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जो भी इश्यूज़ हैं, मसले हैं, उनके ऊपर आप इस वीक ना फोकस करें। कैसे एक प्रोग्रेस आप अपनी लाइफ में ला सकते हैं, कैसे you know एक सक्सेस, एक ग्रोथ अगेन आप अपनी लाइफ में ला सकते हैं, उस पर आप ज़्यादा फोकस करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से रेड कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।